दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे Simple Rasoee में। तो आज हम बनाने जा रहे हैं बेसन और मूली के पत्ते के पकौड़े। तो हम लेंगे यहाँ पे डेढ़ सौ ग्राम बेसन और हम इसमें ऐड करेंगे half tablespoon baking soda. बेसन में हमने half tablespoon baking soda add कर लिया। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें थोड़ी थोड़ी पानी डालकर इसकी हम घोल बना लेंगे। अब हम एक बैटर को पानी में डाल करके चेक करेंगे कि ये तैयार हुआ है कि नहीं। तो आप सब देख सकते हैं बैटर तैयार हो चुका है क्योंकि ये पानी के ऊपर आ रहा है। हमने जो बेसन के घोल बनाया है उसमें हम ऐड करेंगे अजवाइन, काला जीरा, प्याज, हरी मिर्च, मूली के पत्ते, नमक और हम ऐड करेंगे कुछ मसाले। अब हम यहाँ पर ऐड करेंगे नमक स्वाद अनुसार, हल्दी, लाल मिर्च पाउडर और जीरा धनिया पाउडर। अब हम सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे बेसन में। तो आप सब देख सकते हैं हमारा बैटर बनके तैयार हो चुका है। अब हम चलते हैं पकौड़े तलने के प्रोसेस पे। पकौड़े तलने के लिए हमने कढ़ाई में पहले से तेल डालकर गैस पर चढ़ा रखा था। अब हम एक बैटर डालकर चेक कर लेंगे कि तेल गर्म हुआ है कि नहीं। तो आप सब देख सकते हैं तेल गर्म हो चुका है। अब हम यहाँ पे पकौड़े तल लेंगे। हम पकौड़े को पलटते रहेंगे ताकि ये अच्छे से पक जाए और हम इस पकौड़े को मीडियम लो फ्लेम पे तलेंगे ताकि ये जले ना और अच्छे से पक भी जाए। तो आप सब देख सकते हैं हमारा पकौड़ा बनके तैयार हो चुका है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे।
तो दोस्तों, आप सब देख सकते हैं हमारा ये बेसन और मूली के पत्ते के पकौड़े बन के तैयार हो चुके हैं। आप चाहे तो इसे चटनी या फिर टोमेटो सॉस के साथ खा सकते हैं। तो अगर आपको हमारा ये पकौड़ा बनाने का तरीका अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें, share करें और हमारे चैनल को subscribe करें। धन्यवाद।